नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग क्लास नंबर पैंसठ। कितना देखेंगे? क्लास नंबर पैंसठ। और याद रखना ये मिशन वर्दी बैच का क्लास नंबर पैंसठ है। इससे पहले याद रखना इस बैच में हम लोग जो है एक से लेकर दोस्तों चौंसठ तक रिवीजन कर चुके हैं, ठीक है। कितना? एक से लेकर चौंसठ तक रिवीजन कर चुके हैं। जिसका भी छूटा हुआ है जाके आप फटाफट रिवीजन कीजिए, क्योंकि अब समय नहीं है, अब ज़्यादा समय नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आप दोस्तों रिवीजन पे फोकस कीजिए, क्योंकि याद रखना दोस्तों सिलेबस भी आपका चेंज हुआ और याद रखना ये जो आपको करवा रहे हैं ये आपका बिल्कुल नए सिलेबस के अनुसार ये करवा रहे हैं, ठीक है। तो बेहतरीन तरीका से आप लोगों को सेट लगाना है और लास्ट में जाके आप लोग के स्कोर भी लिखना है कि इस सेट में आप लोगों को कितना स्कोर आ रहा है, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद याद रखना पूरा रणनीति के तहत आप लोगों को क्लास करवा रहे हैं, तो दो बजे वाला लाइव क्लास जरूर जुड़ेंगे, ठीक है। उसमें क्योंकि याद रखना दोस्तों जो है नाइन्थ टेंथ नाइन्थ टेंथ के एनसीईआरटी के अनुसार आपको जीके और दोस्तों याद रखना साइंस का क्लास करवाते हैं, लाइव क्लास दो बजे दोपहर में, ठीक है। उसके बाद आपको पाँच बजे शाम में क्लास होता है, तो सारा क्लास को आप टाइम टेबल दोस्तों रिवीजन में लाइए, टाइम टेबल दोस्तों क्लास को कीजिए, फिर देखिए आपका जरूर दोस्तों स्कोर बढ़ेगा, रिजल्ट भी आपका होगा, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना इस दोस्तों चैनल पे अब तक मैं याद रखना चार सौ प्लस हम लोग बिहार पुलिस का सेट प्रैक्टिस लगा चुके हैं, ठीक है। और याद रखना फ्री टाइम में आप जो है प्रैक्टिस सेट लगाना शुरू कीजिए ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। इससे क्या होगा दोस्तों याद रखना आपको जो है बहुत सारे क्वेश्चन का नॉलेज होगा, कहां से क्या क्वेश्चन आता है, क्या क्या क्वेश्चन हो सकता है, सारा चीज आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा रिविजन करेंगे तभी जाके सत्तर प्लस स्कोर होगा, और जब तक दोस्तों सत्तर प्लस स्कोर नहीं होगा समझिए आप सेफ नहीं है, ये चीज ध्यान रखना है, क्योंकि अब सिलेबस तो और इजी कर दिया है, ठीक है। इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा रिवीजन कीजिए, ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई पे फोकस कीजिए, तभी जाके होगा। इजी क्वेश्चन में क्या होता है, ज्यादा कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो लिखने का प्रयास भी करेंगे, सत्तर प्लस पचहत्तर प्लस क्वेश्चन को डेली आप लिखिए कॉपी पे, ठीक है। इससे क्या होगा तो सारा क्वेश्चन आपको याद रह जाएगा लिखते लिखते, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे सारा रणनीति को अपनाते हुए हम लोगों को इस बार इस वैकेंसी में दोस्तों जॉब लेना है किसी भी तरह, ठीक है। इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट को अपना बनाना है और लेके रहना है, चाहे जितना पढ़ना पड़े और हमको जितना पढ़ाना पड़े। आपका बहुत ही जल्द आपको जो है एनसीईआरटी का ई बुक आपको दे देंगे, नाइन्थ टेंथ का दोस्तों उपलब्ध करा के, मतलब मटेरियल तैयार करके जो भी वीवीआई एमसीक्यू बचेगा यानी कि बनेगा, जो भी आपको वीवीआई एमसीक्यू बनेगा उसमें सारा ऐड करके आपको ई बुक मिलेगा, ठीक है। और रामबाण साबित होगा, ये ध्यान रखना, ये ई बुक जो आएगा रामबाण साबित होगा, ठीक है। तो चलिए सो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले सर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और ध्यान रखना अगर इसका pdf चाहिए तो pdf आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पर, Telegram ज्वाइन करके आप pdf भी ले सकते हैं, जिसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगता है कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछा जा रहा है। यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है आई टू you to समूह का सदस्य नहीं है, ठीक है। आई टू you to समूह का दोस्तों सदस्य नहीं है, तो यहां से देखेंगे इसका राइट आंसर आपका ये यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहां से क्या होगा, सी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसका राइट आंसर यहां से सी आपका राइट होगा। इसमें दोस्तों है कौन कौन, तो याद रखना भारत हो गया, ठीक है, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इजराइल हो गया, उसके बाद याद रखना आपसे जो है संयुक्त अरब अमीरात हो गया, ये सभी दोस्तों इसका जो है सदस्य होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए हाल ही में खबरों में रहा दोस्तों वीरंगना, क्या यहाँ पे वीरंगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? वीरंगना टाइ-, दुर्गावती टाइगर रिजर्व दोस्तों कहाँ पे हो जाएगा? तो याद रखना इसका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या होगा? तो मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। आंसर यहाँ से डी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। दुर्गावती टाइगर रिजर्व पूछे कहाँ पे है, तो याद रखना मध्य प्रदेश में। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए हाल ही में चर्चा में रहे मावलमपुरम, क्या यहाँ पे मावलमपुरम मंदिरों का निर्माण किसके शासन के दौरान दोस्तों यहाँ पे किया गया था, ठीक है, यानी कि किसके शासन के दौरान मावलमपुरम मंदिर का दोस्तों निर्माण किया गया था। याद रखना इसका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या होगा? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय। ध्यान रखना यहाँ पे द्वितीय और प्रथम में दोस्तों जो है कंफ्यूजन होगा, तो याद रखना नरसिंह वर्मन द्वितीय हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा? सी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और पल्लव राजवंश भी याद रखना, ठीक है, पल्लव राजवंश के समय में इसका जो है स्थापना किया गया था। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए भारत सरकार के केंद्रीय कृषि एवं किसान मन, यहाँ पे जो है कल्याण मंत्रालय ने हाल ही में करे किस योजना के लिए एआई यहाँ पे जो है, आ, एआई चैट बॉट यहाँ पे जो है लॉन्च किया है। तो इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो सी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्या होगा? सी हो जाएगा, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, ठीक है। आंसर यहाँ से सी आपको याद रखना है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए विश्व एथलीट दिवस बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा, ध्यान रखना, ठीक है। विश्व एथलीट्स दोस्तों यहाँ पे जो है, एथलेटिक्स दिवस दोस्तों यहाँ पे जो है कब मनाया जाता है? तो विश्व एथलेटिक्स दिवस अगर पूछे दोस्तों याद रखना ये आपका 7 मई हो जाएगा। क्या होगा ये? 7 मई। आंसर यहाँ से ए आपका करेक्ट रहेगा, याद रखेंगे, ठीक है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब रहेगा, ये सब ध्यान रखना, ये करंट का क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहा दिया है कि हाल ही में किस राज्य में स्टैच्यू ऑफ यहाँ पे वन नेस का अनावरण किया गया। देखिए स्टैच्यू ऑफ वन नेस का अनावरण जो किया गया है, याद रखेंगे इसका राइट आंसर ये मध्य प्रदेश। क्या होगा? मध्य प्रदेश। आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए हाल ही में दोस्तों चर्चा में रही सबसे ऊंची मोटर वाहन योग सड़क कहां पर स्थित है? यानी कि सबसे ऊंची मोटर वाहन योग सड़क कहां पर स्थित है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर लद्दाख हो जाएगा। क्या होगा ये? लद्दाख। आंसर यहां से बी आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे कल के बालकृष्ण दोषी, क्या यहाँ पे बालकृष्ण दोषी को मरणोपरांत पद्म विभूषण, क्या यहाँ पे मरणोपरांत पदन, पद्म विभूषण दिया गया, ठीक है, वे किस क्षेत्र से संबंधित है ये पूछ रहा है। याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा ये वास्तुकला क्षेत्र। क्या होगा ये? वास्तुकला क्षेत्र से संबंधित। आंसर यहाँ से दोस्तों ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए 2023 का एशिया कप किस देश ने जीता है? 2023 का दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है कि एशिया कप किसने जीता है, याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा ये, इसका राइट आंसर याद रखना ये ए आपका करेक्ट रहेगा, यानी कि अपना भारत जीता, ठीक है, भारत जीता है, ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा तो ए आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। और श्रीलंका को दोस्तों हराया था फाइनल में, ठीक है, श्रीलंका को हराया था जिसमें मैन ऑफ द मैच मिला था किसे, तो याद रखना मोहम्मद सिराज को मिला था, ठीक है।
आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन निम्नलिखित में से किस देश में दोस्तों यहाँ पे यानी कौन सा देश अतिथि देश में यहाँ पे शामिल था, अतिथि देश में दोस्तों यहाँ पे शामिल था। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो सी आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि दोस्तों बांग्लादेश जो था दोस्तों ये अतिथि देश के रूप में शामिल हुआ था। इसका राइट आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना अतिथि देश में पूछे कौन कौन देश शामिल हुआ था, तो याद रखना नौ देशों को, नौ दोस्तों जो है देशों को शामिल किया गया था, निमंत्रण किया गया था, जिसमें याद रखना दोस्तों जो है बांग्लादेश हो गया, उसके बाद सिंगापुर, मॉरिशस, संयुक्त अरब अमीरात, ये सभी देश इसमें आता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना जी ट्वेंटी से संबंधित आपको क्वेश्चन एक पूछा ही जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये ट्रेंडिंग टॉपिक सभी रहेगा, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे करके भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद जो है कानून के समक्ष, यहाँ पे कानून के समक्ष दोस्तों समानता और जीवन और यहाँ पे जो है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार दोस्तों जो है सिद्धांत से संबंधित, ये सभी क्वेश्चन आपको बताए हैं। इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ग्यारह का राइट आंसर ये अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद आपका यहाँ से इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए किस अनुच्छेद में ग्राम सभा का प्रावधान है। देखिए ग्राम पंचायत का गठन जो होता है अनुच्छेद 40 के तहत होता है, लेकिन आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछ क्या रहा है तो दोस्तों जो है ग्राम सभा का प्रावधान जो है ये किस अनुच्छेद के तहत किया गया है, तो याद रखना ये 243 का बी हो जाएगा। क्या होगा ये अनुच्छेद 243 का बी। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश का त्याग पत्र संबोधित होता है, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के दोस्तों अगर दोस्तों न्यायाधीश जो है त्याग पत्र अगर देना है तो ये किसे संबोधित करके देगा, याद रखना इसका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका दोस्तों राइट हो जाएगा, यानी कि राष्ट्रपति को, किसको, राष्ट्रपति को। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए भारतीय संविधान के किस अनुसूची में शपथ और प्रति यहाँ पे जो है शपथ और प्रतिज्ञान का उल्लेख दोस्तों किया गया है। याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से तीसरी हो जाएगा, यानी कि दोस्तों तीसरी अनुसूची में जो है याद रखेंगे इसका राइट आंसर शपथ और प्रतिज्ञान का उल्लेख है। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए भारत में सहकारी समितियों का गठन करने का अधिकार किसे है। सहकारी समिति यहाँ पे तो सहकारी समिति का दोस्तों याद रखना गठन जो है किसका, यानी कि किसको ये अधिकार है, ये किस प्रकार का अधिकार है ये तो याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से कानूनी अधिकार हो जाएगा। क्या होगा ये कानूनी अधिकार, यानी कि सहकारी समितियों का गठन करने का अधिकार क्या है, एक कानूनी अधिकार है। आंसर यहाँ से दोस्तों बी आपका करेक्ट रहेगा, याद रखेंगे, ठीक है। और याद रखना सहकारी समिति को दोस्तों याद रखना जो है संतानवे संतावनवा दोस्तों यानी नाइन्टी सेवन में दोस्तों जो संविधान संशोधन के तहत 2011 में दोस्तों जो सुरक्षा प्रदान किया गया था, ठीक है। आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए मूल ढांचे की अवधारणा किस वाद में दी गई है। मूल ढांचे की अवधारणा दोस्तों यहाँ पे करें किस वाद में दी गई है, याद रखना 16 का करेक्ट आंसर यहाँ से केशवानंद वाद हो जाएगा। क्या होगा ये केशवानंद वाद, आंसर यहाँ से बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
चलिए आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, करे कि इंडिया जो कि भारत है, देखिए इंडिया जो कि भारत है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये वर्णित है। इंडिया जो कि दोस्तों भारत है, ये कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये वर्णित है, तो यहाँ से सत्रह का राइट आंसर ये अनुच्छेद दो हो जाएगा। क्या होगा, अनुच्छेद दो, आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे करके संविधान के किस भाग में आपातकाल का प्रावधान किया गया। आपको सुबह में दोस्तों ये बताए थे, ठीक है, यानी कि आप कल जो आपका क्लास हुआ था दो बजे क्लास में ये क्वेश्चन बताए थे कि आपातकाल कितने भाग में है, तो याद रखना ये भाग अठारह में, कितना हो जाएगा, भाग अठारह में, ठीक है, और तीन सौ बावन से लेकर के तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक दोस्तों है, ये ध्यान रखना। इसका राइट आंसर क्या होगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए वित्त आयोग में अध्यक्ष सहित कुल कितने सदस्य होते हैं। देखिए वित्त आयोग दोस्तों यहाँ पे है, तो वित्त आयोग में दोस्तों अध्यक्ष सहित पूछे कितने सदस्य होते हैं, याद रखना उन्नीस का करेक्ट आंसर यहाँ से पांच हो जाएगा। टोटल कितना होगा ये पांच हो जाएगा, आंसर ए हो जाएगा। एक आपका अध्यक्ष होता है, ठीक है, और अन्य आपका चार दोस्तों से सदस्य होता है। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। वित्त आयोग का गठन दोस्तों याद रखना दो सौ अस्सी अनुच्छेद के तहत किया जाता है, ये भी याद रखना, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे करके हाल ही में मोहम्मद यहाँ पे मोइजू, क्या यहाँ पे मोहम्मद मोइजू को किस देश का नया राष्ट्रपति चुना गया है। मोहम्मद मोइजू दोस्तों कहाँ का नया राष्ट्रपति है, तो याद रखना ये मालदीव का, कहाँ का होगा, मालदीव का। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या है, इंग्लिश है, ठीक है। इंग्लिश याद रखना दोस्तों, आप लोग को रिवीजन करते रहना, ठीक है, एकदम आपको रिवीजन करना है, स्किप नहीं करना, क्योंकि कम से कम हम लोगों को यहाँ पे भी तीन से चार क्वेश्चन दोस्तों सही करना पड़ेगा हर हाल में, ठीक है, ये चीज को ध्यान रखना। देखिए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, सैनोनम फॉर यहाँ पे जो है बेनेवोल्ट, बेनोवेलेंट का यहाँ पे पूछ रहा है। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो इक्कीस का करेक्ट आंसर यहाँ से बी आपका हो जाएगा, काइंड हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहा है, यहाँ पे पूछ रहा है सैनोनम, फिर से आपको यहाँ से पूछ रहा है किसका, तो वोकेरियस का, यहाँ पे वोकेरियस का यहाँ पे पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, तो आपको यहाँ से सी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, सी यहाँ से याद रखेंगे। फिर से यहाँ पे सैनोनम यहाँ पे पूछ रहा है किसका, तो इलुक्वेंट का यहाँ से पूछ रहा है, इलुक्वेंट का यहाँ से क्या हो जाएगा, तो याद रखना ए आपका हो जाएगा फ्लुक्वेंट। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे दिया है दोस्तों फिल इन द ब्लैंक, ठीक है, fill in the blank correct preposition यहाँ पे आपको सेट करना है यहाँ पे, ठीक है। देखिए दिया है the book is dash the table, the book is dash the table, इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑन होगा, क्या होगा ये ऑन the table होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे फिर से फिल इन द ब्लैंक है, he arrived dash the party, he arrived dash the party, यहाँ से देखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, तो ए आपका करेक्ट हो जाएगा, he arrived at the party, answer यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए what is the right preposition, यानी कि दोस्तों इसमें फिर से चुनना है कि प्रीपोजिशन कौन सा इसमें होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया है, द कैट इज हिडिंग, ठीक है, the cat is hiding the dash the यहाँ पे कच, इसका करेक्ट आंसर यहाँ से देखेंगे छब्बीस का, तो सी हो जाएगा अंडर द कच, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका राइट हो जाएगा।
आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों करके which sentence is in the active voice. Active voice में कौन सा सेंटेंस है ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो बी आपका करेक्ट हो जाएगा, Sarah at the cake. Answer यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया गया कि चूज the यहाँ पे पैसिव वॉइस सेंटेंस, यानी कि पैसिव वॉइस वाला सेंटेंस आपको यहाँ पे बताना है। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो बी आपका करेक्ट हो जाएगा, the lesson is being explained by the teacher. Answer यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए आइडेंटिफाई the active voice यहाँ पे सेंटेंस, एक्टिव वॉइस सेंटेंस आपको यहाँ पे चुनना है कौन सा यहाँ पे है, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे बी आपका करेक्ट हो जाएगा, John mailed the letter. Answer यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि choose the passive voice sentence. क्या दिया यहाँ पे, choose the passive voice sentence. Passive voice वाला यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, तो याद रखना ये बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। The walls यहाँ पे दिया है, the walls have been painted by them. Answer यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे यहाँ पे दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का यहाँ पे चयन करेंगे, यहाँ पे क्या दिया है देखिए, यहाँ पे अगर इकतीस का देखेंगे तो सी आपका दोस्तों यहाँ पे शुद्ध लिखा है, ठीक है। बादशाह ने यहाँ पे जो है मुक्त, यहाँ पे जो है मुक्त हस्त दान किया, मुक्त हस्त दान किया, ये आपको शुद्ध लिखा है, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका यहाँ से करेक्ट जगह याद रखेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेगा, ये सभी चीजें पूछा है तो एग्जाम में, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि उलाहना, क्या यहाँ पे उलाहना का तत्सम क्या है, उलाहना का दोस्तों तत्सम यहाँ से क्या हो जाएगा, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर यहाँ से उपालाभ, उपलाभ, उपलाम्ब हो जाएगा, ठीक है। उपलाम्ब आंसर यहाँ से ए आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, अंधेरा का विलोम क्या होगा, अंधेरा का विलोम क्या होगा, तो इसका राइट आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, उजाला। क्या होगा ये, उजाला हो जाएगा। आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखना, जो भी इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, और याद रखना एक बेहतरीन तरीका से हम लोग यहाँ पे जो है नए सिलेबस के अनुसार ये आपको सेट प्रैक्टिस दे रहे हैं, ठीक है। और याद रखना दोस्तों आपका जो है पेड ग्रुप जो ज्वाइन नहीं किया तो पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि याद रखना उसमें सारा मटेरियल आपको मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि जो भी एनसीईआरटी लेवल का आपका नाइन्थ टेंथ का दिया है, जो भी आपको दिया है वर्ल्ड हिस्ट्री से, जो भी चीजें है सारा आपको जो है ई बुक आपका जो तैयार कर रहे हैं, तो ई बुक आपको उसमें पूरा मिल जाएगा। ऑलरेडी आपका दोस्तों हिंदी का सारा चीज चल रहा है, उसके बाद मैथ का चल रहा है, जीएस का दोस्तों जो हंड्रेड एक हजार क्वेश्चन का, जीएस का दोस्तों जो जीके जीएस का एक हजार प्लस एमसीक्यू का दोस्तों ई बुक, सारा चीज आपको मटेरियल मिल जाएगा। ये जो अभी सेट लगा रहे हैं, ये जो अभी सेट लगा रहे हैं, इसका दोस्तों जो pdf एक दिन पहले आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये सभी चीज कीजिए, एक रणनीति के तहत ग्रुप बनाए हैं पेड ग्रुप, तो सभी लोग जरूर ज्वाइन करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए, ठीक है। जो जुड़ना चाहते हैं नंबर ले लीजिए तिरानवे दो सौ इकतालीस, ठीक है, चौवन चौबीस दस, ये व्हाट्सएप का नंबर है। याद रखना मात्र एक सौ निन्यानवे रुपया में दोस्तों जो पेड ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, सारा मटेरियल सारा चीज आपको वहां पे फ्री में मिल जाएगा, ठीक है।
चलिए अब आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए सुना का पर्यायवाची क्या है। सुना का यहाँ पे पर्यायवाची देखेंगे तो चौंतीस का यहाँ से राइट आंसर सरवन, क्या होगा ये सरवन हो जाएगा। आंसर यहाँ से दोस्तों डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए गौरव का विलोम शब्द क्या है। गौरव का दोस्तों विलोम शब्द क्या हो जाएगा, तो याद रखना ये लाघव, क्या होगा गौरव का लाघव, आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे जो है तत्सम है, क्या है तत्सम है, यहाँ पे कौन सा एक तत्सम हो जाएगा, तो याद रखना ये कास्ट, कास्ट जो यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं ये आपका तत्सम हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा बी आपका यहाँ से राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए गमन का विलोम शब्द क्या होगा। गमन का दोस्तों यहाँ पे जो है विलोम शब्द आपसे पूछ रहा है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा सी आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगमन क्या होगा ये आगमन हो जाएगा, आंसर यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए हिंदी है, सारा हिंदी है, और याद रखना पेड ग्रुप में डेली बेसिस पे हिंदी का प्रैक्टिस करवा रहे हैं। मेरा टारगेट कुछ अलग हटके है, यानी कि हम जो है आ, इस बार के एग्जाम को दोस्तों जो है दो भाग में बांटे हैं। एक आपका जो है साठ क्वेश्चन का आपका जीके और साइंस आ गया उसमें, और आपका जो इधर चालीस क्वेश्चन का जो हम लोग बांटे हैं यहाँ पे, तो चालीस में हम लोग हिंदी, मैथ, अंग्रेजी, उसके बाद जो है आपको आ, जो भी चीज़ें करंट अफेयर, बिहार जीके, ये सारा चीज़ हम लोग चालीस प्लस में पढ़ेंगे, चालीस में पढ़ेंगे, ठीक है। इसलिए पूरा रणनीति के तहत तैयारी करा रहे हैं, तो पेड ग्रुप आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, बच्चा का समानार्थक यहाँ पे शब्द क्या होगा। बच्चा का समानार्थक यहाँ से देखेंगे तो इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, तो शिशु। शिशु यहाँ से आपका क्या होगा, ये बच्चा का समानार्थी, यानी कि आंसर यहाँ से बी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है। कौन सा वाक्य एक दोस्तों लिखा है जो अशुद्ध लिखा है। शुद्ध और अशुद्ध से दोस्तों याद रखना वाक्य में भी पूछा जाएगा और वर्तनी से दोस्तों रिलेटेड शब्द में भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो ध्यानपूर्वक अच्छे से याद रखेंगे। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो अशुद्ध यहाँ से अगर चुनना है तो इसका राइट आंसर से ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ए यहाँ से करेक्ट होगा। वह अनेकों मामलों में यहाँ पे जो है मामलों में गवाह था, यह अनेकों मामलों में गवाह था, इसका राइट आंसर यहाँ से दोस्तों ये गलत है, ठीक है। यहाँ पे अनेक मामलों में होना चाहिए गवाह था, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका जो है यहाँ पे अशुद्ध हो जाएगा, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए जो सब कुछ यहाँ पे दोस्तों क्या है, तो सब कुछ जानने वाला, क्या यहाँ पे सब कुछ जानने वाला क्या कहलाता है, तो सब कुछ जानने वाला को हम लोग सर्वज्ञ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सर्वज्ञ। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि पुर्तगालियों ने भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था। अब समय नहीं दोस्तों, अब समय नहीं है, तो एकदम आपको जो है एकदम सिलेबस के तहत एकदम सिलेबस को दोस्तों तोड़ देना है, फोड़ देना है, इतना दोस्तों मेहनत करेंगे और सारा मटेरियल जो आपको तैयार करा रहे हैं एकदम दोस्तों देखना बेहतरीन रहेगा, ठीक है। और इससे बाहर आपका नहीं रहेगा, बस आप लोग हंड्रेड परसेंट दीजिए, जो प्रैक्टिस सेट आपको करवा रहे हैं आपको याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, ठीक है।
चलिए यहाँ पे देखिए क्या पूछ रहे करें कि पुर्तगालियों ने भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था। इसका राइट आंसर से क्या होगा, तो इसका राइट आंसर याद रखना बी आपका करेक्ट हो जाएगा, कोचीन में। कहां पे? कोचीन में। आंसर यहां से बी आपका राइट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे क्या पूछ रहे हैं। यहाँ पे दिया कि पांडिचेरी, यहाँ पे पांडिचेरी या पुदुचेरी दोस्तों हम लोग बोलते हैं जिसे, ठीक है। यहाँ पे कह रहे कि ये पर कब्जा करने वाला पहला यूरोपीय दोस्तों शक्ति कौन सी थी, यानी कि पहला यूरोपीय शक्ति बताना है जो पांडिचेरी पे दोस्तों जो है कब्जा किया था। इसका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या होगा, तो बयालीस के यहाँ से पुर्तगाली ने किया था। सर्वप्रथम दोस्तों याद रखना पुर्तगाली ने किया था। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि हुगली को दोस्तों बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने दोस्तों अड्डा बनाया था। क्या पूछ रहा है, हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था। याद रखना तैंतालीस का राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका दोस्तों यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पुर्तगालियों ने, किसने बनाया था, पुर्तगालियों ने। आंसर यहाँ से ए आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे करके निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में रैयतवारी बंदोबस्त के प्रारंभ किए जाने के दोस्तों संबंध में नहीं है। रैयतवारी दोस्तों बंदोबस्त जो है संबंध दोस्तों कौन यहाँ पे नहीं होगा, ये आपसे पूछ रहा है। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे चौवालीस का करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। डलहौजी दोस्तों यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। डलहौजी यहाँ से आपका राइट आंसर होगा, ये आपका नहीं हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए किन यूरोपियों ने भारत में प्रथमतः समुद्री यहाँ पे जो है समुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था। समुद्रिक, तो समुद्रिक कौन सा हो जाएगा, याद रखना ये पुर्तगाल नहीं किया था। आंसर यहाँ से सी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए कर्ण प्रयाग में किस नदी का संगम होता है। कर्ण प्रयाग में किस नदी का दोस्तों संगम होता है ये आपसे पूछ रहा है। और याद रखना यहाँ से आपको सारा क्वेश्चन आपको बता चुके हैं ऑलरेडी, सारा क्वेश्चन जो जो आपको मिलन होता है संगम वाला सब क्वेश्चन बताए हैं। छियालीस का यहाँ से राइट आंसर देखेंगे कर्ण प्रयाग में, तो याद रखना ये पिंडर और अलकनंदा, क्या होता है, पिंडर और अलकनंदा हो जाएगा। आंसर यहाँ से दोस्तों सी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यही आपसे पूछिए दोस्तों कि धोली और दोस्तों जब विष्णु गंगा, यानी कि धोली गंगा और विष्णु गंगा के संगम अगर पूछे तो याद रखना ये कहां पे होता है, तो ये याद रखना विष्णु प्रयाग में। कहां पे होता है, विष्णु प्रयाग में होता है, ठीक है। याद रखेंगे ये सभी क्वेश्चन को आप लिखेंगे, ठीक है। अलकनंदा और भागीरथी नदी का पूछे दोस्तों, अलकनंदा और भागीरथी नदी का, तो याद रखना ये देव प्रयाग में। क्या होता है, देव प्रयाग में, ठीक है। यहाँ पे देखिए पिंडार और मंदाकिनी है, पिंडार और मंदाकिनी रहे तो याद रखना ये रुद्र प्रयाग में होता है। क्या होता है, रुद्र प्रयाग में। तो ये सभी आप लोग लिख के रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ से क्वेश्चन एक पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देख कि हीराकुंड बांध दोस्तों कहां पर स्थित है, हीराकुंड बांध परियोजना कहां पर स्थित है, तो याद रखना दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, ये उड़ीसा में। क्या होगा, ये उड़ीसा में महानदी पर स्थित, ये उड़ीसा में। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट होगा। कभी कभी एग्जाम में दोस्तों याद रखना उड़ीसा के जगह पे वहां का जिला पूछ देगा, तो याद रखना ये संभलपुर जिला में, संभलपुर जिला में ये स्थित है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा।
चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बताइए क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे दिया कि क्रीमिया, क्या यहाँ पे क्रीमिया प्रायद्वीप दोस्तों कहाँ स्थित है। याद रखना ये सारा क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी के अनुसार है और सारा क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा, ठीक है। और बहुत ही जल्द आपको मैराथन क्लास एनसीईआरटी का करवा देंगे ए टू जेड, यानी कि नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास का सारा सब्जेक्ट का, ठीक है। Physics, chemistry, bio, geography, history, economics, polity सब करवा देंगे, ठीक है। बहुत जल्द एक दो एक से दो दिन में आपको करवा देंगे, ठीक है। क्या पूछ रहे हैं, क्रीमिया प्रायद्वीप कहां पर स्थित, याद रखना इसका राइट आंसर यहां से बी हो जाएगा। ये काला सागर और ओजोव सागर के बीच, क्या होगा ये काला सागर और ओजोव सागर के बीच, आंसर यहां से बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए सिंधु नदी, क्या यहाँ पे सिंधु नदी अरब सागर में गिरती है, उस इसका दोस्तों उद्गम स्थल कहाँ से होता है। देखिए सिंधु नदी अरब सागर में गिरती है, इसका करेक्ट उद्गम स्थल कहाँ पे है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ये कैलाश हिमानी, क्या होगा ये कैलाश हिमानी हो जाएगा। आंसर यहाँ से दोस्तों सी आपका राइट जगह याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि शिपकिला दर्रा किस राज्य में स्थित है। शिपकिला दर्रा दोस्तों कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश में। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था। कितना बार ये पूरा डिस्कशन के साथ बताएं कि पानीपत का पहला युद्ध में इब्राहिम लोदी को किसने हराया था, तो बाबर ने हराया था 1526 में। और 1526 में जब इब्राहिम लोदी को हरा दिया था उसके बाद इन्होंने मुगल साम्राज्य की नींव रखा था। इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ से ए आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। पानीपत का पहला युद्ध दोस्तों से जीतने के बाद, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे करके कौन सा मध्यकालीन भारतीय शासक है जो ताजमहल के निर्माण के लिए जाना जाता है। तो ताजमहल के निर्माण के लिए किस कौन जाना जाता है, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ये शाहजहां हो जाएगा। क्या होगा, ये शाहजहां हो जाएगा। आंसर यहां से दोस्तों सी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और याद रखना दोस्तों अपनी पत्नी, अपनी पत्नी की दोस्तों जो है याद में बनाया था, मुमताज महल की याद में, ठीक है, ध्यान रखना इसका राइट आंसर से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगरा में दोस्तों ये स्थित है, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहा है, अष्ट प्रधान, क्या यहाँ पे अष्ट प्रधान किससे संबंधित है, अष्ट प्रधान यहाँ पे किससे संबंधित हो जाएगा, तो याद रखना ये शिवाजी से, किससे हो जाएगा, शिवाजी से। आंसर यहाँ से दोस्तों सी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर पूछे यहाँ से अष्ट दिग्गज, बहुत कंफ्यूजन है, थोड़ा थोड़ा आपको सटा सटा ऑप्शन भी है, सटा सटा क्वेश्चन भी है, ठीक है, तो इतना नजदीकी अगर रहेगा तो थोड़ा कंफ्यूजन आपको होगा ही। अष्ट प्रधान पूछे तो याद रखना ये शिवाजी हो जाएगा। अगर अष्ट दिग्गज पूछे आपसे तो याद रखना कृष्णदेव राय हो जाएगा। क्या होगा, कृष्णदेव राय हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए कौन से प्राचीन सभ्यता हड़प्पा और मोहनजोदड़ो सहित अपने दोस्तों सिंधु घाटी शहरों के लिए जानी जाती है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो सहित अपने सिंधु घाटी शहरों के लिए जानी जाती है, तो याद रखना ये सिंधु घाटी हो जाएगा। आंसर यहाँ से दोस्तों सी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए सम्राट यहाँ पे जो है महान मौर्य सम्राट कौन था जिन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार और प्राचीन भारत में मौर्य साम्राज्य के प्रचार में अपनी भूमिका निभाई। कितना बड़ी क्वेश्चन बताया। और याद रखना मौर्य दोस्तों जो ऐसा चैप्टर है, एक मौर्य हो गया, जैन हो गया, बौद्ध हो गया, ये सारा क्वेश्चन आपको जरूर एग्जाम में मिलेगा, हंड्रेड टेन परसेंट आपको यहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। तो याद रखना एक आपको बताए थे कि अशोक के बारे में बताए थे कि पहले दोस्तों ये मौर्य सम्राट था, लेकिन बाद में इन्होंने क्या किया था, तो बौद्ध धर्म को अपना लिया था। यही क्वेश्चन आपसे कह रहा था। इसका राइट आंसर से क्या होगा, पचपन का ए यहाँ से क्या होगा, राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है। भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील अगर पूछे आपसे तो याद रखना ये चिल्का झील होता है। क्या होता है, चिल्का झील। आंसर यहाँ से ए आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, जो उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे करके निम्नलिखित में से किस हिमालयी राज्य को देवताओं की भूमि और देवभूमि के रूप में जाना जाता है। देवताओं की भूमि और देवभूमि के नाम से दोस्तों हम लोग जानते हैं, किसे जानते हैं, तो याद रखना ये उत्तराखंड को। किसे जानते हैं, उत्तराखंड को। आंसर यहां से दोस्तों बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए हिमालय और विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है। देखिए हिमालय और विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी अगर आप पूछे आपसे तो याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से ऑप्शन में डी आपका करेक्ट हो जाएगा, माउंट एवरेस्ट। क्या होगा ये, माउंट एवरेस्ट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। कितना इसका दोस्तों ऊंचाई है तो याद रखना आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दोस्तों आपका होता है, ठीक है। कभी कभी आपको पचास भी मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए मानस राष्ट्रीय अभयारण्य किस राज्य में है। मानस राष्ट्रीय अभयारण्य दोस्तों यह किस राज्य में हो जाएगा, याद रखना ये असम में। कहां पे होगा, असम में। आंसर यहां से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए तराई हाथी, क्या यहाँ पे तराई हाथी रिजर्व किस राज्य में स्थित है। यही सब क्वेश्चन आपको अब एग्जाम में पूछा जाएगा, इतना आपको नाइन्थ टेंथ जो आप लोग देखे हैं सिलेबस, अब यही सब क्वेश्चन पूछा जाएगा, उतना हाई लेवल क्वेश्चन आपको अब नहीं पूछा जाएगा, ध्यान रखने चीज को, ठीक है। इसीलिए लेवल आप लोगों को कम ही कर दिया कि ज्यादा नहीं किया है, इसलिए याद रखना आप लोग अच्छे से पढ़िए, क्वेश्चन सबको याद रखने का कोशिश कीजिए। जब थोड़ा सा लेवल दोस्तों लॉ होता है तो क्या होता है याद है, लॉ अगर करता है तो याद रखना बहुत सारा कंफ्यूजन क्वेश्चन में उत्पन्न होता है, ठीक है, और कंफ्यूजन टाइप क्वेश्चन पे पहुंच जाता है, ठीक है। ये चीजों को भी याद रखना। तो कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए डेली हम लोग बोले हैं आपको कि पचहत्तर क्वेश्चन लिखना है, पचहत्तर प्लस क्वेश्चन को डेली कॉपी में लिखना है, उसे आपको जो है पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या पूछ रहे हैं, तराई हाथी रिजर्व किस राज्य में स्थित है। साठ का यहाँ से राइट आंसर ए आपका करेक्ट हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। क्या होगा, उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं, कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है। विद्युत चुंबकीय तरंग का एक उदाहरण यहाँ पे कौन सा नहीं है, तो याद रखना ये वायु में ध्वनि का दोस्तों तरंग, ठीक है। ध्वनि तरंग क्या होता है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं होता। आंसर यहाँ से क्या होगा, डी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं, और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा, इसको ध्यान रखना, ठीक है। बर्फ की गुप्त ऊष्मा, क्या यहाँ पे बर्फ की गुप्त ऊष्मा आपसे पूछ रहे कितना होता है, तो बर्फ की गुप्त ऊष्मा याद रखना ये अस्सी कैलोरी ग्राम होता है। क्या होता है, अस्सी कैलोरी पर ग्राम। आंसर यहां से ए आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए चुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो दोस्तों डैश होगा, यानी कि ऑप्शन में बताना है कि क्या क्या आपका हो सकता है, ठीक है। आंसर यहाँ से देखेंगे तो तिरसठ का आपका दोस्तों यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए एक कुचालक एक यहाँ पे धातु है, क्या यहाँ पे एक कुचालक और एक धातु और एक अर्धचालक के बीच अंतर की दोस्तों व्याख्या करते हैं कौन यहाँ पे, ठीक है। इसका राइट आंसर याद रखना ये ऊर्जा बैंड, क्या होगा ये ऊर्जा बैंड हो जाएगा। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए एक स्वस्थ मनुष्य का दोस्तों जो रक्तचाप होता है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है, तो याद रखेंगे इसका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि 120 बट्टे आपका यहाँ से 80 कितना होता है, 120 बट्टे 80, आंसर यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए निम्नलिखित में से दोस्तों जो है शक्ति का मात्रक कौन सा है, शक्ति का मात्रक यहाँ से आपको बताना है, ठीक है। तो शक्ति का मात्रक यहाँ से देखेंगे तो जूल प्रति सेकेंड, जूल प्रति सेकेंड जो होता है ये आपका शक्ति का मात्रक हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, तो जूल प्रति सेकेंड या वाट, वाट भी इसी को बोलते हैं, ध्यान रखना। तो वाट अगर रहता ऑप्शन में खलिया वाट, तो वाट भी करेक्ट होता है, यानी कि आंसर यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे करें कि समान भार में पदार्थ की मात्रा होती है। देखिए समान भार में पदार्थ की जो मात्रा होती क्या होती है, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा। उपयुक्त सभी स्थानों पर समान, क्या होगा ये, उपयुक्त सभी स्थानों पर ये समान होती है। आंसर यहां से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए यांत्रिक ऊर्जा, क्या यहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। देखिए यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तब आपका क्या हो जाएगा, डायनेमो हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका राइट हो जाएगा। अगर यही पूछता कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कैसे बदलेंगे, तब आपका क्या होता, तब विद्युत मोटर होता, ठीक है। दोस्तों सभी लोग सेट को बना के स्कोर जरूर लिखेंगे कॉमेंट में, ठीक है। और ये सेट आप लोगों को कैसा लगा जरूर कॉमेंट करेंगे, क्योंकि आपको बेहतरीन तरीका से आपको करवा रहे हैं और याद रखना ये आपको बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा एग्जाम के लिए, ठीक है, एकदम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो सभी लोग कमेंट जरूर करना कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए पौधे में खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा होता है। देखिए खाद्य पदार्थ का दोस्तों स्थानांतरण का यहाँ पे पूछ रहा है कि मुख्य रूप कौन सा होता है, तो याद रखना ये डी आपका करेक्ट हो जाएगा, फ्लोएम। क्या होगा ये फ्लोएम हो जाएगा। आंसर यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। और सभी लोग दोस्तों लाइक जरूर कर देंगे, ठीक है, एक बार सभी लोग लाइक जरूर कर देंगे, जो भी नए हैं सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। और याद रखना आठ बजे आपका मिशन वर्दी बैच यानी कि ये क्लास आता है, उसके बाद आपको याद रखना है दो बजे आपको लाइव क्लास होता है, ठीक है, उसके बाद आपको पांच बजे लाइव क्लास होता है। तो ये सारा क्लास आपको टाइम टेबल करना है, बिहार पुलिस के लिए बेहतरीन रणनीति के साथ करवा रहे हैं, तो आप लोग जरूर दोस्तों जो है सभी क्लास को टाइम टू टाइम करेंगे, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं, प्रकाश तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती है। प्रकाश तरंगे जो है किस प्रकार की तरंगे होती है आपसे पूछ रहा है। इसका राइट आंसर याद रखना यहां से ए हो जाएगा, ये अनुप्रस्थ तरंग, क्या होगा ये अनुप्रस्थ तरंग हो जाएगा। आंसर यहां से ए आपका राइट हो जाएगा।
आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि मनुष्य के दोस्तों जो है मस्तिष्क के सबसे बाहरी झिल्ली होता है। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली क्या होती है, ये भी क्वेश्चन आपको करवाए हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर याद रखना ये ड्यूरा मेटर, क्या होता है, ड्यूरा मेटर होता है, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना मस्तिष्क का सबसे कठोर, अगर पूछे सबसे कठोर या सबसे बाहरी परत यही होता है, ठीक है। आंसर याद रखना ये सी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि कौन दोस्तों जो है मुख्य रूप से वायु प्रदूषक है, क्या है वायु प्रदूषक है यहाँ पे कौन मुख्य रूप से, इसका राइट आंसर कार्बन मोनोऑक्साइड, सभी लोग को पता है ये विषैले पदार्थ है, ठीक है, अर्ध कच्चा दोस्तों जला हुआ जो होता है। इसका राइट आंसर से क्या होगा, बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। यह याद रखना दोस्तों यह श्वसन को प्रभावित कर देता है, यानी कि सांस जो हम लोग लेते हैं इसे भी ये प्रभावित कर देता है। आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए ग्रीन हाउस दोस्तों जो है प्रभाव का अर्थ क्या होता है, ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या होता है ये पूछ रहा है। इसका राइट आंसर याद रखना ये वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के संघनन के कारण वातावरण में तापमान में क्या होता है तो वृद्धि हो जाता है, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। इसका मुख्य रूप से दोस्तों अगर पूछे उदाहरण किसके कारण होता है तो याद रखना ये सीओ टू होता है, सीओ भी होता है, ठीक है, सीओ भी होता है, याद रखना एस ओ टू भी होता है। तो ये सभी चीजों को अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए तारों के बीच की दूरी ज्ञात करने की इकाई। देखिए तारा जो होता है तारों के बीच की दूरी ज्ञात करने की इकाई पूछ रहा है यहाँ पे, तो याद रखना ये प्रकाश वर्ष में निकालते हैं, किसमें, प्रकाश वर्ष में। आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट होगा। प्रकाश वर्ष याद रखना दूरी की इकाई होता है, ठीक है, खगोलीय दूरी का, ठीक है। और एक प्रकाश वर्ष में कितना होता है, तो एक प्रकाश वर्ष में याद रखना दोस्तों जो है नाइन पॉइंट फोर सिक्स गुना दस पे पावर दोस्तों याद रखना पंद्रह मीटर, ठीक है। अगर किलोमीटर में रहता तो दस पे पावर कितना होता, बारह होता। अगर सेंटीमीटर में रहता दस पे पावर सत्रह होता। ये तीनों आपको एग्जाम में पूछा गया है, ये तीनों का आप लोग अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए रक्त समूह के आविष्कारक कौन है, कितना बड़े क्वेश्चन बताएं, रक्त समूह के आविष्कारक क्या होगा, ये लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, ऑक्सीजन तत्व का रासायनिक चिन्ह क्या होता है, ऑक्सीजन चिन्ह का दोस्तों यहाँ पे पूछ रहे हैं कि ऑक्सीजन का प्रतीक क्या होता है, ये आपसे पूछ रहा है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ओ हो जाएगा, क्या होगा, ओ हो जाएगा। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया गया है करके निम्नलिखित में से कौन एक उत्कृष्ट गैस है। उत्कृष्ट मतलब नोबेल गैस पूछे या दोस्तों अक्रिय गैस पूछे तो ये सभी एक ही होता है, ठीक है, याद रखेंगे। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो हीलियम आपका जो क्या हो जाएगा, ये उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैस। आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट होगा। हीलियम हो गया याद रखना, नियॉन हो गया, आर्गन, क्रिप्टॉन, जीनॉन, रेडॉन, ये सभी याद रखना अक्रिय गैस में, उत्कृष्ट गैस में आता है, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछे करके जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। जल का यहाँ पे पूछे रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो क्या होता है, एच टू ओ होता है। आंसर यहाँ से ए आपका राइट होगा। भारी जल का पूछे तो याद रखना डी डी टू ओ हो जाएगा, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछे, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है। कार्बन का परमाणु क्रमांक यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो याद रखना छह हो जाएगा। कितना होगा, छह हो जाएगा। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा।
आगे बताइए क्या पूछ रहे कर कि किस प्रकार के रासायनिक बंधन में परमाणुओं के बीच दोस्तों जो है इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान शामिल होता है। परमाणुओं के बीच यहाँ पे कर कि इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान जो है शामिल होता है। इसका राइट आंसर यहाँ देखेंगे अस्सी का तो क्या होगा, ये सहसंयोजक बंधन। क्या कहलाएगा, ये सहसंयोजक बंधक कहलाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन बहुत भी रहेगा एग्जाम के अनुसार, तो सभी को अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है, क्योंकि याद रखना एनसीईआरटी के अनुसार नौवां दसवां में अगर देखेंगे तो यही सब क्वेश्चन आपको पूछा जाता है अक्सर, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे क्या पूछा यहाँ पे दिया है कि दोस्तों सेवाओं के बारे में आर्थिक सर्वेक्षण 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा दोस्तों कथन यहाँ पे सही नहीं है, कौन सा यहाँ पे कथन एक सही नहीं है। यहाँ पे देखेंगे इसका राइट आंसर से ए हो जाएगा, ठीक है। फैशन, ग्रॉसरी और जनरल यहाँ पे जो है मार्च डाइस 2023 तक भारतीय ई कॉमर्स बाजार के लगभग एक तिहाई हिस्से में अपना स्थान करेंगे, ये आपका गलत है, ठीक है। आंसर बाकी आपको यहाँ से सही हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं। यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा दोस्तों जो निर्धनता का प्रकार नहीं है, कौन एक निर्धनता का यहाँ पे प्रकार नहीं होगा। इसका राइट आंसर यहाँ से देखेंगे तो विशिष्ट निर्धनता, क्या होगा ये विशिष्ट निर्धनता हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछा, और बेहतरीन क्वेश्चन रहेगा, ये सभी क्वेश्चन को अच्छे से याद रखना। डाटा बेस वाला क्वेश्चन भी आपको एक या दो पूछा जाएगा, ठीक है, तो कंफ्यूजन मत करना, अच्छे से इसे लिख के रखना कहीं पे। क्या पूछ रहा है यहाँ पे, संघीय बजट दोस्तों जो जारी हुआ, संघीय बजट यहाँ पे कह रहा है कि 2023-24 में प्रधानमंत्री आवास योजना, क्या यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना पर कितना दोस्तों जो है राशि व्यय निर्धारित किया गया, यानी कि कितना राशि का व्यय दोस्तों निर्धारित किया गया प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। इसका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट रहेगा, याद रखना यहाँ से जो है उनासी हजार, उनासी हजार पांच सौ नब्बे करोड़ दोस्तों रुपया। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ये भी डाटा याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे संघीय बजट 2023-24 में करे कि जल जीवन मिशन, और इंपॉर्टेंट है ये दोनों दोस्तों बहुत बार चर्चा में रहता है, ठीक है, हंगामा भी होता है संसद में, देखते होंगे, ठीक है। ये सभी चीजों को अच्छे से याद रखना, जो ट्रेंडिंग में चला जाता है वहां से क्वेश्चन दोस्तों ज्यादातर बनाया जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना भी याद रखना और जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन पर करे कितना व्यय निर्धारित किया गया, ये कितना निर्धारित किया गया तो याद रखना ये ए आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखना सत्तर हजार करोड़, कितना सत्तर हजार करोड़। आंसर यहाँ से दोस्तों ए आपका क्या होगा, राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए संघीय बजट 2023-24 में मनरेगा पर कितना दोस्तों व्यय का निर्धारित किया गया। ये सभी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये सभी तीनों डाटा को अच्छे से लिख के रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। मनरेगा पर कितना व्यय निर्धारित किया गया है तो याद रखना इसका राइट आंसर ये साठ हजार करोड़ होगा, कितना होगा साठ हजार करोड़। आंसर यहाँ से दोस्तों सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, बिहार से क्वेश्चन है, क्या पूछ रहे हैं, बिहार के पहले दलित मुख्यमंत्री कौन है। एकदम सिलेबस के तरह दोस्तों याद रखना, हर चीज का यहाँ पे हम लोग रिविजन कर रहे हैं, ठीक है। नया सिलेबस जो जारी किया है याद रखना उसमें रीजनिंग भी आपको नहीं दिया है, ठीक है। तो रीजनिंग दोस्तों याद रखना, हो सकता है आपको पूछे एक दो, लेकिन मैक्सिमम चांस नहीं ही पूछेगा, ठीक है। तो उतना ज्यादा आपको फोकस रीजनिंग पे नहीं करना है, ठीक है। मैथ आपको पूछेगा, ध्यान रखना इस चीज को।
यहाँ पे देखिए क्या करें, बिहार के पहले दलित मुख्यमंत्री, और याद रखना बिहार को हर चीज में शामिल किया, जैसे भूगोल में भी शामिल किया है, इतिहास में भी शामिल किया, और बिहार को अलग से भी शामिल किया गया। तो बिहार से भी क्वेश्चन आपको अच्छा खासा मिलेगा, मतलब पांच से दस क्वेश्चन के आसपास आपको मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बिहार के पहले दलित मुख्यमंत्री का नाम बताइए, इसका राइट आंसर से देखेंगे छियासी का क्या होगा, ए आपका यहाँ से करेक्ट रहेगा, भोला पासवान शास्त्री। क्या होगा ये, भोला पासवान शास्त्री, आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे करें कि बिहार की एकमात्र तेल शोधन कारखाना कहां पे, एकमात्र तेल शोधन कारखाना कहां पे है, याद रखना ये कहां हो जाएगा, बरौनी में। कहां होगा, बरौनी में। आंसर यहां से क्या होगा, तो आपको बी यहां से राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे कर कि बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति, यहां से भी क्वेश्चन आपको पूछा था, आरक्षण से संबंधित क्वेश्चन ध्यान रखना, ठीक है। बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति उम्मीदवारों के लिए कितने सीटें आरक्षित है, तो कितना सीट आरक्षित है, तो याद रखना ये आपका राइट आंसर आपका जो है अड़तीस हो जाएगा। कितना होगा, अड़तीस, ठीक है। टोटल सीट कितना है बिहार विधानसभा में, याद रखना दो सौ तैंतालीस में दोस्तों आपका जो है अड़तीस सीट जो अनुसूचित यानी कि एससी जाति के लिए क्या है, आरक्षित है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया गया है करे कि अशोक, क्या पे अशोक का निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ जो है बिहार में नहीं पाया जाता। देखिए ये क्वेश्चन याद रखना हिस्ट्री में भी आएगा लेकिन बिहार में भी आएगा, तो यही क्वेश्चन आपको पूछेगा अशोक से डायरेक्ट रिलेटेड, तो याद रखना बिहार में भी उसको हम लोग गिनेंगे, क्योंकि याद रखना जब बिहार का प्राचीन इतिहास पढ़ेंगे, या आपको दोस्तों एक क्लास भी हो गया है बिहार का प्राचीन इतिहास में दोस्तों, एक क्लास हम लोग बिहार जीके में लगा चुके हैं, ठीक है। तो छूटा हुआ तो देख लेना, तीसरा क्लास में आपको जो है बिहार का प्राचीन इतिहास पढ़ा दिए है पूरा, ठीक है। यहाँ पे क्या करें क्या दोस्तों जो है अशोक का निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ लेख बिहार में नहीं पाया जाता है, इसका करेक्ट आंसर यहाँ से देखेंगे तो टोपरा, क्या होगा ये टोपरा हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहा है, त्रिवेणी नहर, क्या पे त्रिवेणी नहर को किस नदी के ना, किस नदी से जल प्राप्त होता है, त्रिवेणी नहर को दोस्तों याद रखना किस नदी से जल प्राप्त होता है, तो याद रखना ये गंडक नहर से, किससे, गंडक नदी से। ऑप्शन यहाँ से डी आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहा है यहाँ पे दोस्तों मैथ, और याद रखना एकदम बेसिक मैथ है, इससे बाहर आपको मैथ नहीं रहेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। यहाँ पे अगर अच्छे से मैथ को समझ लेते हैं जो आपको बता रहे हैं, हंड्रेड परसेंट आपको मैथ बनेगा एग्जाम में, ठीक है। और मैथ के लिए आपको बीस क्लास ऑलरेडी करा दी है, तो यूट्यूब पे जाके आप अच्छे से जरूर देख लेना, एक अलग प्लेलिस्ट आपको बना दी है, ठीक है। यहाँ पे मैथ समझिए, और बिना मैथ का सत्तर प्लस स्कोर करना भी मुश्किल है, ये चीज ध्यान रखना, क्योंकि दस से बारह मैथ आपको पूछा जाएगा हर हाल में, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या पूछ रहे करें कि हर्ष की आयु दोस्तों 40 वर्ष है, ध्यान दीजिए हर्ष की आयु 40 वर्ष है और रीत की आयु दोस्तों कितना है तो 60 वर्ष है, तो कितने वर्ष पहले यहाँ पे उसकी आयु दोस्तों जो है तीन अनुपात पांच हो जाएगा। याद रखना यहाँ पे इसको कैसे बनाएंगे, देखिए 40 मान लेते हैं यहाँ पे किसका है तो हर्ष का, ठीक है, बट्टे यहाँ से दोस्तों किसका यहाँ पे रीत का मान लेते हैं साठ है, ठीक है। माइनस कीजिए यहाँ से, माइनस यहाँ से दोस्तों मान लेते हैं कि x वर्ष पहले दोस्तों आपका जो है ये आयु मान लेते हैं x वर्ष पहले, तो दोनों में x घटा लेंगे, यानी कि x वर्ष पहले का अनुपात यहाँ पे कितना दिया है तो ये तीन अनुपात पांच दिया, तो तीन बट्टा यहाँ से क्या करेंगे पांच कर लेंगे। कॉपी पे बनाइए मेरे साथ, ठीक है, मेहनत कीजिए थोड़ा सा तब और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पे अब क्या करेंगे कोना कोनी गुना कीजिए, तो कोना कीजिए यहाँ पे, तो पांच चौके बीस यानी कि दो सौ हो गया, ठीक है, दो सौ और माइनस यहाँ से पांच एक्स हो जाएगा, ठीक है, और बराबर इधर कितना हो जाएगा छह थ्री अट्ठारह यानी कि एक सौ अस्सी, और माइनस यहाँ से थ्री एक्स हो गया, ठीक है। इधर जाएगा ये प्लस जाएगा, यहाँ पे देखिए टू एक्स हो गया, टू एक्स बराबर इधर आपको इधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा बीस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि एक्स बराबर दोस्तों यहाँ से कितना निकला दोस्तों दस निकल गया। ये दस जो निकला यानी कि दस वर्ष पहले दोस्तों क्या होगा, किया कितना अनुपात था इसका, तो ये तीन अनुपात दस के अनुपात में इसका आयु था। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए दो भाइयों का दोस्तों वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, तो एक अनुपात दो है। कितना है, एक अनुपात दो है तथा पांच वर्ष पहले यह अनुपात करा कि एक अनुपात तीन था, तो पांच वर्ष पश्चात उसकी आयु का अनुपात क्या होगा। देखिए ध्यान दीजिए क्वेश्चन को, कितना आपको क्वेश्चन थोड़ा सा जो है लंबा कर दिया, लेकिन आपको बहुत ही छोटा क्वेश्चन है ये, ठीक है, समझेंगे हंड्रेड परसेंट आपको बनेगा। यहाँ पे देखिए मान लेते हैं दोनों भाई का, एक भाई का दोस्तों एक के अनुपात में तो एक्स मान लिए, दूसरा भाई का दोस्तों दो के अनुपात में तो दो एक्स हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि पांच वर्ष पहले, यहाँ पे क्या करेंगे माइनस पांच कर दीजिए, दोनों में से माइनस पांच कर दिए, इसका अनुपात कितना दिया पांच वर्ष पहले का, तो एक बटे तीन दिया, यानी कि एक अनुपात तीन दिया था, इसको हम लोग एक बटे तीन लिख लिए। अब यहाँ पे कोना कोनी गुना कीजिए, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन एक्स हो जाएगा, ठीक है, और माइनस यहाँ से पंद्रह हो जाएगा, पांच दिया, ठीक है, इधर यहाँ से करेंगे तो दो एक्स हो जाएगा, ठीक है, और इधर आपको यहाँ से कितना हो जाएगा माइनस पांच हो गया। अब यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे तो x बराबर दोस्तों आपको कितना निकल जाएगा, तो दस निकल जाएगा। कितना निकल जाएगा ये दस आपको दोस्तों x बराबर निकल गया। ये जो दस निकला यहाँ पे, तो ये क्या आयु यहाँ से आप निकाल सकते हैं, प्रेजेंट आयु पे हम लोग चल रहे थे, तो एक का आयु कितना हो गया दस हो गया, और दूसरा का कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करा है कि पांच वर्ष पश्चात उसके अनुपात क्या होगा, तो पांच इसमें जोड़ दीजिए दोनों की आयु में, पांच यहाँ पे जोड़ दीजिए, पांच यहाँ पे जोड़ दिए, कितना होगा ये पंद्रह बट्टे यहाँ से कितना हो गया, पंद्रह बट्टे यहाँ से आपको जो है पच्चीस हो गया, ठीक है। इसको काटिए, अब पाँच दिया यहाँ से पंद्रह, पाँच पच्चीस, यानी कि दोस्तों ये कितना हो गया तीन अनुपात यहाँ से आपका कितना पाँच, तीन अनुपात पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा सी आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट रहेगा। बनाएंगे अच्छे से और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अब समय नहीं है, मेहनत कीजिए, कॉपी कलम लेके अच्छे से इसको बनाइए मैथ सबको, ठीक है। नेक्स्ट बताइए क्या पूछा यहाँ पे दिया है कि एक और दोस्तों जो है एक और पचास के बीच, यानी कि एक से लेकर के दोस्तों पचास तक में कर है यहाँ पे कि कितने अभाज्य संख्याएं। देखिए अभाज्य संख्या किसे बोलते हैं, जो दोस्तों एक से कटे और स्वयं से कटे, ठीक है, एक से कटे और स्वयं से कटे मतलब कोफैक्टर दोनों का ओनली दो होना चाहिए, ठीक है, यानी कि एक और स्वयं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि देखिए पहला जो अभाज्य संख्या पूछे सबसे छोटी अभाज्य संख्या तो आपका दो होता है, दूसरा याद रखना तीन हो जाएगा, ठीक है, चौथा आपका चार नहीं होगा। बोलिए सर कैसे चार नहीं होगा, तो देखिए आपका चार जो है आपको यहाँ से एक से भी कट रहा है, दो से भी कट रहा है और चार से भी कट रहा है, लेकिन ये कहाँ कितना आपको फैक्टर यहाँ से इसका निकल रहा है तीन निकल रहा है, लेकिन ये आपका यहाँ से क्या होगा नहीं होगा, क्योंकि दो ही चाहिए अभाज्य के लिए। इसी प्रकार से अगर करेंगे दोस्तों यहाँ से अगर करते करते जाएंगे पचास तक तो आपको दोस्तों संख्या निकल जाएगा कितना टोटल पंद्रह। और इस सवाल को याद ही रख लेंगे, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट होता है। आंसर यहाँ से क्या होगा बी आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे दिया है कि करे कि एक परीक्षा में दोस्तों जो है प्रत्येक उम्मीदवार जो है यहाँ पे हिंदी और इतिहास अथवा दोनों लेते हैं, ठीक है, हिंदी भी लेता है इतिहास भी, और दोस्तों हो सकता है कि दोस्तों कोई स्टूडेंट होगा कि दोनों लेता है, ठीक है।
यहाँ पे कह रहा है कि छियासठ प्रतिशत हिंदी लेता है, उनसठ प्रतिशत इतिहास लेता है, तो कुल उम्मीदवारों की संख्या दोस्तों अगर इतना है तो कह रहा है यहाँ पे कि कितने उम्मीदवार ऐसे हैं जो हिंदी और इतिहास दोनों चयन करते हैं, दोनों लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसको कैसे बनाएंगे, सबसे पहले ध्यान रखना, इसको कोई ट्रिक नहीं, सिंपल तरीका से आप जाके एग्जाम में चुपके से आप बना लेंगे। यहाँ पे क्या करना, एक सौ में से छियासठ को घटा लेना, कितना हो जाएगा, छियासठ को घटाएंगे तो यहाँ से कितना चौंतीस हो गया। फिर से यहाँ से इसको भी क्या करना, एक सौ में से घटा लेना, ठीक है। उनसठ को घटा लीजिए, कितना हो जाएगा ये, उनसठ को घटा लेंगे तो यहाँ से आपको इकतालीस हो गया। ये दोनों को अब जोड़ लीजिए, कितना हो गया, पाँच हो गया, और यहाँ से पचहत्तर, ये पचहत्तर जो आपको निकला यहाँ से, इसको दोस्तों एक सौ में से घटा लेंगे तो आपको क्या होगा, तो ये दोनों पढ़ने वाला निकल जाएगा। क्या होगा, ये दोनों पढ़ने वाला निकल जाएगा, यानी कि दोस्तों पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत यहाँ से आपका जो है दोनों पढ़ने वाला। टोटल छात्र कितना दिया यहाँ से, तीन हजार दिया है, तीन सौ का निकाल लीजिए पच्चीस प्रतिशत, डायरेक्ट आपको आंसर निकल जाएगा। तीन सौ का पच्चीस बट्टे यहाँ से कितना हो जाएगा, तीन हजार का पच्चीस बट्टे आपका कितना हो जाएगा, hundred, double zero double zero cut गया, पच्चीस दिया पचहत्तर, यानी कि सात सौ पचास छात्र ऐसे हैं कि दोनों सब्जेक्ट पढ़ते हैं, यानी कि हिंदी और इतिहास दोनों। आंसर यहाँ से क्या हो जाएगा, बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इसका राइट आंसर यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, एकदम बेसिक सवाल है ये सब, ठीक है, एकदम बेसिक सवाल है, इससे बाहर आपका नहीं आएगा, ठीक है, आप अच्छे समझ के लेकिन बनाएंगे और याद रखेंगे हर मेथड को, ठीक है। देखिए कह रहे हैं यहाँ पे कि 24 लोग किसी काम को प्रतिदिन 8 घंटा करके 10 दिनों में पूरा करते हैं। ये सारा क्वेश्चन आपको बताए हैं, ठीक है, ठीक है। मैं आपको जब मैथ का क्लास करवा रहे थे, 20 क्लास जो मैथ करवाए थे, ये सारा आपको बेसिक क्वेश्चन बतवाए हैं, बताए हैं, ठीक है। यानी कि एमडीएच वाला फॉर्मूला आपको बताए हैं, लिखवाए भी थे, तो इसी पे आपका जो सवाल बनेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए चौबीस आदमी है तो मान लेते हैं चौबीस, चौबीस गुना ये कितने घंटा कर रहे हैं, तो आठ घंटा कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए कितने दिन में, तो दस में कर रहे हैं, दस दिन में, तो यहाँ पे दस दे दीजिए बराबर। यहाँ से देखिए कर रहे हैं यहाँ पे कि दोस्तों जो है दस घंटे प्रतिदिन काम करते हुए छह दिन में काम को अगर खत्म करना है तो कितने लोगों की जरूरत होगी, तो मान लेते हैं यहाँ पे एक्स लोगों की जरूरत होगी जो छह दिन में काम करेगा दस घंटा काम करके। तो यहाँ से क्या करेंगे, दस गुना यहाँ से क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा, ठीक है। काट दीजिए, दस और दस आपका कट गया यहाँ से, छह चौका यहाँ से कितना हो गया, छह चौका यहाँ से चौबीस, आठ चौके बत्तीस, यानी कि दोस्तों एक्स बराबर कितना निकल गया, बत्तीस। बत्तीस लोग जो दोस्तों यहाँ पे करेगा। आंसर यहाँ से क्या हो जाएगा, आंसर आपका बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं दोस्तों, जो भी इस चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है, और मेहनत कीजिए। इस बार दोस्तों वर्दी से नहीं चुकना, क्योंकि बहुत ज्यादा वैकेंसी है, ठीक है, इसलिए किसी भी तरह कोशिश कीजिए कि दोस्तों ज्यादा से ज्यादा पढ़ के इसी बार वैकेंसी में हम लोगों को सेलेक्ट होना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कह रहे हैं कि एक समूह को एक निश्चित काम दोस्तों जो है बीस दिन में पूरा करने के लिए दिया गया, ठीक है, लेकिन बारह लोग तैयार नहीं है, नहीं हुए, तो कह रहे हैं यहाँ पे कि शेष लोगों ने मिलकर इसे बत्तीस दिन में पूरा कर लिया, तो समूह में कितने लोग थे यहाँ पे पूछ रहे थे। समूह में मान लेते तो यहाँ पे एक्स लोग थे, कितने लोग थे, एक्स लोग थे। एक्स लोग दोस्तों मिलके कितने दिन में पहले कर रहे हैं, बीस दिन में, तो बीस से यहाँ पे गुना कर दीजिए। अब यहाँ पे करें कि बारह लोग इसमें से तैयार नहीं था, तो क्या करेंगे, समूह में तो दोस्तों एक्स जो माने हैं इसमें से बारह घटा लेंगे, तो आपको जो तैयार नहीं था वो निकल जाएगा, यानी कि जो तैयार था वो निकल जाएगा। तो बारह लोग तैयार नहीं थे, इसको घटा लीजिए दोस्तों यहाँ पे, तो बारह यहाँ पे एक्स में से बारह यहाँ पे घटा लीजिए। ये लोग जो यहाँ पे अब करेगा बोल रहा है तो बत्तीस दिन में करेगा, कितना दिन में, बत्तीस दिन में। यही आपको जो इक्वल हो गया, अब यहाँ से काट देंगे, आंसर डायरेक्ट निकल जाएगा, ठीक है।
चार से काटिए, चार अट्ठे बत्तीस हो गया, चार पंच यहाँ से बीस हो गया, पाँच एक्स हो गया, पाँच एक्स बराबर इधर आपका कितना हो गया, पाँच एक्स बराबर इधर आपको हो जाए आठ एक्स हो गया और यहाँ पे बारह अट्ठा छियानवे हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये तीन एक्स हो गया, तीन एक्स बराबर इधर कितना हो गया, ये छियानवे हो गया, काटिए इसको, तीन से तीन तिया नौ, तीन दूना यहाँ से छः, यानी कि बत्तीस, बत्तीस दोस्तों यहाँ से जो आपको क्या होगा, लोग आपको जो है होना चाहिए। इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, समूह में बत्तीस लोग हो जाएगा, आंसर यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, जब भी इस टाइप का सवाल रहे, ठीक है, जब भी सवाल रहे और दोगुना करे, आयतन रहे तो क्षेत्रफल रहे तो दोनों का अलग अलग होता है, ठीक है। तो आयतन रहे तो क्या करेंगे दोस्तों, तो सात सौ तो आपको डायरेक्ट याद भी रख लेना है, लेकिन आपको बता देते हैं कैसे बनाना है, ठीक है। मान लेते हैं दोस्तों गोला का दोस्तों जो आयतन अगर होगा तो क्यू में होगा, आयतन हमेशा क्यू में होता है, तो वो क्या होगा, एक्स, अगर एक्स मानेंगे तो एक्स क्यू होगा पहला, आपको पहला यहाँ पे अगर देखेंगे तो यार त्रिज्या को, उसके बाद अगर दोस्तों ये त्रिज्या को अगर दोगुना कर देंगे, त्रिज्या को अगर दोगुना कर देंगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। इसका अगर क्यू निकालेंगे तो क्या होगा, ये आठ एक्स क्यूब हो जाएगा। ये दोनों का डिफरेंस कितना है, सात एक्स क्यूब है, यहाँ पे यही प्रतिशत मांग रहे थे, कितना का हो जाएगा ये सात एक्स क्यूब और दोस्तों यहाँ पे हंड्रेड बट्टा यहाँ से कितना हो जाएगा, इससे आपका यहाँ से गुना करना है तो एक्स यहाँ पे जो है आपका हो जाएगा एक्स क्यूब, ये एक्स क्यूब कट गया यानी कि सात सौ आपका जो प्रतिशत, ठीक है। सिंपल विधि से या तो आप फॉर्मूला ड्रॉ करके भी बना सकते हैं, इसका राइट आंसर से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि एक व्यक्ति दोस्तों यहाँ पे जो है एक वस्तु को निश्चित दाम पर बेचकर 20% लाभ प्राप्त करता है। ध्यान दीजिए क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट रहेगा। मान लेते हैं सीपी दोस्तों कितना है तो 100 मान लेते हैं, ठीक है, और ये कितना प्रतिशत लाभ प्राप्त करता है बेचकर, तो ये 20% का। एसपी मतलब ये कितना में बेचा है, तो यहाँ पे 120 में बेचा है, तभी तो ये 20% का लाभ प्राप्त कर रहा है। लेकिन आगे पढ़िए अब क्या करें, यदि उसे दुगुने दाम पर बेचता तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। ये जो है 120 में ये खरीदा है, इसको करे कि दुगुने दाम पर अगर बेच देता तो आपको लाभ कितना होता, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पे अब कीजिए, यहाँ पे अगर दोस्तों ये न्यू एसपी अगर हम लोग निकालेंगे, न्यू एसपी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका जो इसको दोगुना में बेचना है तो यानी कि 240, 240 में अगर बेच रहा है दोस्तों, यहाँ पे देखिए कितना का डिफरेंट आ रहा है, 140 का, यही आपको प्रतिशत हो गया क्योंकि 100 पे ही हम लोग चल रहे हैं ना, 140% आंसर यहाँ से ए आपका करेक्ट रहेगा। बिल्कुल आपका बेसिक क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, ये सवाल आपको पहले भी बताया, जब भी इस टाइप का सवाल रहे, ठीक है, कहे कि एक संख्या को दोस्तों 342 से भाग देने पर शेषफल इतना बचता है दोस्तों, तो उसी संख्या को 19 से भाग देने पर शेषफल, तो जब भी शेषफल शेषफल रहे याद रखना क्या करना, सैंतालीस में दोस्तों डायरेक्ट आपको क्या करना है तो 19 से भाग दे देना, ठीक है, उन्नीस अड़तीस, नौ शेष बचा, नौ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। निन्यानवे का राइट आंसर क्या होगा, बी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए चार बहनों का औसत आयु कितना है, सात है, तो चार बहनों का औसत आयु सात है। यदि दोस्तों हम माँ की आयु को भी इसमें जोड़ दे तो ये औसत आयु क्या होता है, तो छह वर्ष बढ़ जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए चार का निकाल लीजिए पहले, कितना हो जाएगा कुल आपका आयु, तो चार गुना सात करेंगे कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो गया।
अट्ठाईस हो गया। अब यहाँ पे एक बढ़ रहा है, कौन बढ़ रहा है, तो माँ यहाँ पे दोस्तों एक जुट रही है। तो यहाँ पे देखिए चार आपका पहले से है और एक आपको माँ आ रही है, तो यहाँ पे चार एक पाँच हो गया, ठीक है। और पाँच और दोस्तों यहाँ पे देखिए औसत पहले सात था, माँ के आने से दोस्तों औसत कितना हो गया, ये छः हो, छः वर्ष और बढ़ गया, तो सात छः तेरह हो गया, तेरह से यहाँ पे गुना कर दीजिए, तेरह पच्चीस पैंसठ हो गया। ये दोनों का अंतर निकालिए, ये दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, ये दोनों का अंतर दोस्तों आपका यहाँ से पंद्रह में से आठ गया, यहाँ से कितना बचा सात बचा, और इधर आपको जो है इधर पाँच में से दो गया, यहाँ से तीन बचा, यानी कि सैंतीस वर्ष कितना निकल गया, ये सैंतीस वर्ष जो है माँ की आयु हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, यानी कि एक सौ का सी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका जो मिशन वर्दी बैच का दोस्तों ये पैंसठवां क्लास, कितना पैंसठवां क्लास था, ठीक है। इससे पहले आपका एक से लेकर चौंसठ तक आपका क्लास हो चुका है, जिसका भी छूटा हुआ है जाके फटाफट रिवीजन कीजिए, ठीक है, क्योंकि अब समय नहीं है, जितना ज्यादा रिवीजन करेंगे उतना ज्यादा आपका तैयारी बनेगा, उतना ज्यादा आपका स्कोर भागेगा, ठीक है, ध्यान रखें इसको। ये वीडियो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।